जय हिंद एवरीवन, सभी को जय हिंद। Welcome back another video. उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी बेहतरीन कर रहे होंगे। फाइनली गाइस, आप सभी के लिए एक और बड़ी भर्ती लेके आ चुके हैं दोस्तों। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे इस वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना। जॉब से रिलेटेड, चाहे वो I T B P, C R P F या पैरामेडिकल या फिर ऑफलाइन भर्तियाँ हो, सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। अजय डिफेंस इन्फो को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। ओके, यहाँ पे बात कर लेते हैं एक और बड़ी भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इंडियन आर्मी रैली भर्ती 2023 की एक और बड़ी बम्पर वैकेंसी निकल के आ चुकी है। बात करते हैं ये जो वैकेंसी निकल के आई दोस्तों, Indian Army College of Military Engineering group C की ये भर्ती निकल के आई दोस्तों। इस भर्ती में पूरे ऑल इंडिया से कैंडिडेट है अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया कैंडिडेट है इस भर्ती में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। मेल एंड फीमेल दोनों के दोनों कैंडिडेट है वो सभी इस भर्ती में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दसवीं पास, बारहवीं पास और डिग्री पास, ठीक है। और इस भर्ती में टोटल जो वैकेंसी निकल के आई दोस्तों, 300 प्लस वैकेंसीज मान के चलते हैं। ओके, और ऑनलाइन इसका एप्लीकेशन फॉर्म है आप सभी को फिल करना है दोस्तों। ओके, कब से इसका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने वाला है, क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली, क्या सिलेबस रहने वाला है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं दोस्तों। इसमें जो पोस्टें निकल के है, cook, MTS, store keeper, LDC, painter, लश्कर, बहुत से प्रकार की वैकेंसी निकल के आई दोस्तों। ओके, और इसकी जो लास्ट डेट रहने वाली है 25/2/2023 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। ओके, तो चलते हैं आज की ऑफिशियली अपडेट की ओर। यहाँ पे ये ऑफिशियली website है दोस्तों। ये जो वैकेंसी निकल के आई है पुणे से, ये वैकेंसी निकल के आई है प्यारे दोस्तों। कहाँ से? पुणे से। गवर्नमेंट वैकेंसी है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की ये वैकेंसी है प्यारे दोस्तों। College of Military Engineering, इसको बोल सकते हो CME, short form में बोल सकते हो CME Pune इसका हेडक्वार्टर है, वहीं पे आपकी पोस्टिंग होगी, वहीं पे आपकी ज्वाइनिंग होने वाली है। यहाँ पे देख सकते हो online application for recruitment for group C की ये पोस्ट निकल के आई दोस्तों पुणे की तरफ से। ओके, इसका जो पीडीएफ वगैरह है वो अपलोड हो चुका है दोस्तों, ठीक है। हमारे पास सबसे पहले आ जाता है इंपॉर्टेंट डेट, यहाँ पे देख सकते हो, रजिस्ट्रेशन कर सकते हो दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, लॉगिन वगैरह कर सकते हैं। यहाँ पे जो स्टार्टिंग डेट रहने वाली है साफ साफ लिखा हुआ है, एप्लीकेशन जो स्टार्ट होगा आपका 4 फरवरी 2023 से इसका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होगा और लास्ट डेट जो रहने वाली है 25 तारीख इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। और इसका जो एग्जाम डेट है वो भी बहुत जल्दी आएगी दोस्तों, ठीक है।
आप सभी का जो एग्जामिनेशन होगा वो आपका ऑफलाइन तरीके से कंडक्ट करवाया जाएगा। वो भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं, एक लास्ट डेट के पंद्रह दिन के बाद इसकी एग्जाम डेट अनाउंस हो जाएगी। यहाँ पे ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है प्यारे दोस्तों, देख सकते हो, बिल्कुल रियल है, कोई भी फेक नहीं है, ठीक है, देख सकते हो बिल्कुल जेन्युइन है। यहाँ पे देख सकते हो अकाउंटेंट की जो पोस्ट है, एक पोस्ट है जो कि डिग्री पास पे वैकेंसी निकल के है, डिग्री पास होना चाहिए, ठीक है, कॉमर्स से आपने डिग्री किया होना चाहिए, जो कि एक पोस्ट है यूआर कैटेगरी की। ओके, इसमें पूरे ऑल इंडिया से कैंडिडेट मेल फीमेल दोनों के दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद मैकेनिक की है, जो कि यहाँ पे दसवीं पास होना चाहिए, प्लस में आपके पास क्या होना चाहिए, आईटीआई किया होना चाहिए और तीन ईयर का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट कंपलसरी है, ठीक है, जो कि ओबीसी की एक सीट है और एक है, टोटल एक ही सीट है, इसमें भी मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद सीनियर मैकेनिकल मैकेनिक की वैकेंसी है। ओके, यहाँ पे भी दसवीं पास अप्लाई कर सकते हैं और आपके पास आईटीआई क्या होना चाहिए, ठीक है, मैकेनिक मोटर से, फिटर से आईटीआई हो, ठीक है, दोनों से कोई भी आईटीआई हो और तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक्सपीरियंस से रिलेटेड मैंने आप सभी को पहले भी बताया है, आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं प्यारे दोस्तों, ठीक है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो। नीचे चलते हैं, नीचे भी यहाँ पे देख सकते हो आईटीआई की ट्रेड जो निकल के आई है बहुत ज़्यादा निकल के आई प्यारे दोस्तों, लेकिन एक एक दो दो सीटें निकल के आई है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो लेबोरेटरी असिस्टेंट की पोस्ट है नंबर पाँच पे, और यहाँ पे आपके पास क्या होना चाहिए, बीएससी पास होना चाहिए, ठीक है, साइंस विद फिजिक्स एंड और प्लस टू पास भी इसमें, अगर प्लस टू में आप अपीयर हो, आपके पास प्लस टू में साइंस होनी चाहिए, ठीक है, विद साइंस होनी चाहिए तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, और सेकंड डिवीजन या फर्स्ट डिवीजन आपने पास की होनी चाहिए तब भी आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं नीचे, नीचे यहाँ पे एलडीसी की जो पोस्टें हैं, एलडीसी की देख सकते हो, एलडीसी की यहाँ पे प्यारे दोस्तों वैकेंसी टोटल जो निकल के आई है चौदह वैकेंसी निकल के आई है, ठीक है। अगर आपको इसका नोटिफिकेशन चाहिए कहाँ से डाउनलोड करना वो भी आप सभी को बताऊंगा, जो कि यहाँ पे वैकेंसी एससी की तीन है और एसटी की एक सीट है, और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो टोटल जो वैकेंसी है चौदह सीटें निकल के आई हैं। ओके, स्टोर कीपर की यहाँ पे दो वैकेंसी निकल के आई है, एक यहाँ पे जनरल की सीट सीट है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो नीचे कुक की जो सीटें निकल के आई हैं, नहीं यहाँ पे स्टोर कीपर के बाद है ड्राइवर की जो वैकेंसी है टोटल तीन वैकेंसी है, जो कि जनरल कैटेगरी की, इसमें S C S T O B C वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। स्टेनो में भी आपके पास क्या होना चाहिए, प्लस टू पास होना चाहिए, प्लस में आपके पास क्या होना चाहिए, इन्होंने बताया है कि आपका वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास नहीं है तो आप कॉन्टैक्ट कर लेना। ओके, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो सिविल मोटर ड्राइवर, जी हाँ दोस्तों ड्राइवर की जो पोस्ट है यहाँ पे देख सकते हो 10वीं पास कैंडिडेट है वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और 2 ईयर का एक्सपीरियंस कंपलसरी है प्यारे दोस्तों, इस बात का जरूर ध्यान रखना। अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो कॉन्टैक्ट कर लेना। ओके, यहाँ पे 3 पोस्टें हैं जो कि जनरल कैटेगरी की हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो लाइब्रेरी क्लर्क की वैकेंसी है जो कि 2 वैकेंसी है, एक यहाँ पे जनरल कैंडिडेट की है और दूसरी यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट की है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो प्यारे दोस्तों, उसके बाद सैंड मॉडलर की वैकेंसी है जो कि यहाँ पे देख सकते हो पेमेंट देख सकते हो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से पेमेंट स्टार्ट होने वाली है 10वीं पास प्लस में आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा गया है। 10वीं पास प्लस में आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है तो कॉन्टैक्ट कर लेना, ठीक है। यहाँ पे 4 वैकेंसी है, ठीक है, 2 जनरल की है, एक यहाँ पे ओबीसी की है और एक यहाँ पे ईडब्ल्यूएस की है, ठीक है। आप अपनी वैकेंसी देख लेना। उसके बाद कुक की वैकेंसी है, यहाँ पे 10वीं पास कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकते हैं और इन्होंने मिनिमम एक्सपीरियंस 1 ईयर एक्सपीरियंस मांगा है। भाई मैंने आप सभी को पहले भी बताया है, ठीक है, ओनली फॉर व्हाट्सएप पे मैसेज करना। यहाँ पे इसके बाद देख सकते हो 3 वैकेंसी है जो कि एक वैकेंसी जनरल की है और एक वैकेंसी यहाँ पे ईडब्ल्यूएस की है और एक वैकेंसी यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट की है, ठीक है प्यारे दोस्तों, एससी की है सॉरी। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो फिटर की वैकेंसी है जो कि 10वीं पास प्लस में आपके पास आईटीआई होना चाहिए, तभी आप इस भर्ती में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे ये पोस्ट देख सकते हो, 10वीं पास प्लस में आपके पास आईटीआई क्या होना चाहिए फिटर से और 1 ईयर का ट्रेड एक्सपीरियंस होना चाहिए। 6 पोस्टें हैं टोटल, जनरल की यहाँ पे 4 है, ओबीसी की यहाँ पे 1 है और एससी की 1 है। ओके, मॉडलर की वैकेंसी है जो कि यहाँ पे 10वीं पास प्लस में 1 ईयर का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगा गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कारपेंटर की वैकेंसी है जो कि चार, अ, पाँच वैकेंसी निकल के आई टोटल, ठीक है। कारपेंटर की जो वैकेंसी है 5 निकल के आई है और 1 ईयर का एक्सपीरियंस भी ये कंपलसरी है भाई, एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। अगर डिजायरेबल में होता तो आप बिना एक्सपीरियंस भी अप्लाई कर सकते थे, ठीक है। इलेक्ट्रीशियन की जो वैकेंसी यहाँ पे देख सकते हो, इसमें भी 1 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है, 10वीं प्लस आईटीआई और प्लस में आपके पास 1 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। ब्लैक स्मिथ की वैकेंसी है टोटल यहाँ पे देख सकते हो एक वैकेंसी जो कि जनरल कैटेगरी की, इसमें भी 10वीं पास प्लस में आपके पास आईटीआई, आईटीआई प्लस में आपके पास क्या होना चाहिए, 1 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, कंपलसरी है। पेंटर की भी ऐसी है, 10वीं पास प्लस में आपके पास आईटीआई होना चाहिए। नीचे चलते हैं, स्टोरमैन टेक्निकल, जी हाँ दोस्तों स्टोरमैन टेक्निकल की वैकेंसी है जो कि 10वीं पास प्लस में आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए 1 ईयर का, ठीक है। ऐसी कोई पोस्ट है ही नहीं जिसमें एक्सपीरियंस ना मांगा हो। लेबोरेटरी अटेंडेंट, यहाँ हमें 10वीं पास प्लस में 1 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है। उसके बाद यहाँ पे मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस की जो पोस्ट है टोटल यहाँ पे फोर, अ, उनचास पोस्टें निकल के आई दोस्तों, ठीक है। और इसमें भी आपके पास क्या है, या तो दसवीं पास हो और आईटीआई किया हो, या तो दसवीं पास हो, दसवीं पास वाले अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आईटीआई भी पास है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आईटीआई पे यहाँ पे वैकेंसी बहुत अच्छी वैकेंसी निकल गई, सत्रह पोस्ट निकल के, एससी की इसमें सत्रह है एमटीएस के लिए, ठीक है। और जो एसटी की एक है, ओबीसी की तेरह वैकेंसी है और ईडब्ल्यूएस की चार वैकेंसी है और यूआर की चौदह वैकेंसी है, ठीक है। और भाई इसमें मैं आपको बताऊंगा जितने भी कैंडिडेट है एससी वाले एससी में ही भरना, ठीक है, कंपटीशन कम रहेगा। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं लश्कर की। लश्कर की जो पोस्टें हैं एससी की तीन है, एसटी की पाँच है और यहाँ पे ओबीसी की चार है, ठीक है दोस्तों। टोटल एक सौ उन्नीस पोस्टें निकल के आई दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं। इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑनलाइन तरीके से भरा जाएगा। यहाँ पे मैं आप सभी को बता दूं, इसका जो एडमिट कार्ड आएगा कोई परसेंटेज का कोई चक्कर नहीं है, ठीक है, सभी का कॉल लेटर आएगा। नेक्स्ट वीडियो में आप सभी को फुल इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। यहाँ पे आप सभी को ऑनलाइन तरीके से इसका एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करना है। इस website पे जाके आप इसका एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई कर सकते हो चार तारीख से, ठीक है दोस्तों। और इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी है, एक्सपीरियंस मांगा है, वो एसेंशियल है, इन्होंने साफ साफ बता दिया है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। अगर डिजायरेबल में होता, अगर डिजायरेबल में होता तो आप भी अप्लाई कर सकते थे, ठीक है, बिना एक्सपीरियंस भी, लेकिन इन्होंने एसेंशियल क्वालिफिकेशन साफ साफ बोल दिया, एसेंशियल क्वालिफिकेशन होना कंपलसरी है, अगर नहीं है तो आप अप्लाई मत करना, ठीक है। एज इसमें अठारह से लेकर पच्चीस साल तक मांगी गई है। अगर आप सी एम डी ड्राइवर के लिए अप्लाई करते हो जनरल कैटेगरी तो तीस साल की एज है, प्लस में एस सी एस टी वाले पाँच साल मान लेना, ठीक है दोस्तों, ठीक है। इसकी जो लास्ट डेट रहने वाली है पच्चीस फरवरी लास्ट डेट रहने वाली है। जिस भी कैंडिडेट को फॉर्म अप्लाई करवाना है तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना दोस्तों, आप सभी का फॉर्म भरा जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इन्होंने बताया है, जी हाँ दोस्तों, एग्जाम डेट भी बता दी है इन्होंने, देख सकते हो पच्चीस मार्च दो हज़ार तेईस को एडमिट कार्ड, ठीक है दोस्तों। आप सभी का जो एडमिट कार्ड होगा पच्चीस तारीख को रिलीज कर दिया जाएगा, will be, अगर कोई दिक्कत नहीं आई तो पच्चीस तारीख को आप सभी की एग्जाम डेट हो रखी है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे प्रैक्टिकल टेस्ट की भी डेट बता रखी है, नेक्स्ट डे ही आपका प्रैक्टिकल टेस्ट कंडक्ट करवा लिया जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बहुत अच्छी वैकेंसी निकल के आई दोस्तों। सिलेक्शन लेना है तो भाई तैयारी स्टार्ट कर दीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों, पल पल की अपडेट देते रहेंगे। अगर आपको फॉर्म भरवाना है, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप पे मैसेज कर लेना दोस्तों अगर आपको फॉर्म भरवाना है इस भर्ती का, ठीक है। ओके, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, लव you guys.